सो हे गाइस, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो भाई इतनी सारी गालियां सुनने के बाद भी, इतना लोगों के समझाने के बाद भी, रिएक्शन चैनल वालों के भी इतना समझाने के बाद भी, ये जो झूठी है ना, इसके ऊपर से अभी शादी का भूत नहीं उतरा है। ऐसा क्यों कह रही हूँ वो इसलिए क्योंकि इसकी अभी एक वीडियो आई जिसमें इसकी एक पड़ोसन है जिसका चैनल भी है, उसने अपनी पड़ोसन के साथ बैठ के एक स्क्रिप्ट बनाई। ठीक है, स्क्रिप्ट क्या बनाई, एक बात सोच, एक दिमाग लगाई आप, इतना सब कुछ ये औरत लाइव कर करके बता चुकी है, एक ही टॉपिक को, एक ही टॉपिक है इसके पास, वही शर्मा जी वाला, वो लड़के वाला, ऐसे हुआ था, लड़के का फिर फोन आया, फिर आप सुनिएगा आगे पूरी बात सुनिएगा अभी। फिर क्या हुआ कि मैसेज आया, उसने सारे मैसेज अनसेंड कर दिए। अब बताओ ना मैं कैसे उससे रिश्ता रखूं, मैं ये क्या करूं, मैं वो करूं। एक ही चीज़ को इसने छत्तीस बार बता दिया, लेकिन फिर भी इसका मन नहीं भरा। ठीक है, उधर से शर्मा जी और उनकी वाइफ भी भाई गुस्से में है, पूरा आग बबूला होके उन्होंने भी तीन चार वीडियो निकाल दी इसके ऊपर। अच्छा खासा उनकी वाइफ ने भी इसको सुनाया। एक औरत होती है ना कि भाई मैंने गलती की है, मान लेती है, और इसने माना, इसने माफ़ी मांगी लाइव में आके कि हाँ मुझे माफ़ कर दो, मैं अब नहीं करूँगी, ये नहीं करूँगी। लेकिन भाई सारा चक्कर व्यूज़ का, व्यूज़ का सारा चक्कर है, डॉलर का। अब सुबह से दो तीन वीडियो, कल से एक दो वीडियो अच्छी बना चुकी है, मतलब इसको वो कहते हैं ना कि अंदर से सेटिस्फेक्शन, इसको सेटिस्फेक्शन ही नहीं हो रहा अंदर से कि यार शादी का कंटेंट क्यों नहीं ला रही मैं, कि यार शादी शादी क्यों नहीं कर रही मैं, लोग आएंगे मुझे देखने, शादी शादी तो करूं। तो इसने एक स्क्रिप्ट बनाई अपनी फ्रेंड के साथ और इसने वही सब चीज़ें दोबारा से रिपीट करी। अब रिपीट करने का इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि दूसरे इंसान को उकसाना, जो कि पहले इतने भड़के हुए, इतने आग बबूला है, और उधर से जो वो दूल्हे राजा थे, जो वो लड़का था, अब उसको दूल्हे राजा तो खैर क्या ही कहेंगे, रिश्ता हुआ ही नहीं। तो उस लड़के ने भी एक्चुअली अपनी वीडियो जो है डाल दी पूरी फेस रिवील के साथ, और वो वही वीडियो है जो इसने गुस्से में आके अपने चैनल पे शॉर्ट में डाली थी। इसी वजह से इतना ज़्यादा बवाल हुआ, उन लोगों को बहुत ज़्यादा गुस्सा आया कि जब इसने शादी के लिए मना कर दिया, सारी चीज़ क्लियर कट होगी कि भाई आप अपना काम करो, हम अपना काम कर रहे हैं, हमें रिश्ता नहीं करना। पर इसने गुस्से में आके कि ये लड़का जा कैसे रहा है भाई, शादी तो मुझे करनी है, अब इसको मैं जाने नहीं दूंगी, तो इसने उठा के वो शॉर्ट अपने अपने चैनल पे डाल दिया, वो भी फेस रिवील के साथ। तो वही वाला जो शॉर्ट है ना, वो एक्चुअली उन्होंने डाल दिया है। ठीक है, वहाँ पे बहुत सारे लोगों ने कमेंट भी किया उसे कि भाई तू भगवान का शुक्र मना, प्रसाद बांट जाके कि तू बच गया है, और क्या तेरी मती मारी गई थी, अच्छा खासा दिखता है तू देखने में, ठीक है, तुझे क्या ही प्यार हो गया था, फलाना ढिमकाना, बहुत सारे लोगों ने कमेंट किए हुए हैं उसे। सुबह भी शर्मा जी की वाइफ जो है रेनू, उसकी वीडियो आई थी, सब लोगों ने देखा, उसने बोला कि मैं तुझे छोड़ूंगी नहीं, ऐसे नहीं जाने दूंगी मैं तुझे। उसने फिर दोबारा से सारी चीज़ें बताई। ठीक है, अब कोई इंसान होता है ना कि बात को दबाना चाहता है या बात को ख़त्म करना चाहता है, तो वो ना कभी इस टॉपिक पे वीडियो नहीं बनाएगा। लेकिन इसको बात ख़त्म नहीं करनी, ये दूसरे बंदे को उकसाती है कि उकसे, वो बंदा उकसे और वो वीडियो बनाए दोबारा से फिर मेरे ऊपर, फिर मैं उसको जवाब दूंगी और व्यूज़ आएंगे। आज फिर इसने वही काम किया। अभी जो इसकी वीडियो है, स्क्रिप्ट बनाने की क्या ज़रूरत थी, इससे पूछो कि पहले तो बकवासबाजी करती रही खाली बैठ के, फिर उसकी सहेली आ जाती है, हाँ क्या हुआ रसगुल्ले लाई, अच्छा ला तू भी खा ले मैं भी खाती हूँ, इधर बांटा उधर बांटा, बर्थडे हो गया, फलाना हो गया, ढिमकाना हो गया। फिर उसने बात छेड़ी रिश्ते की कि तेरे लिए एक रिश्ता आया है और रिश्ता भी जो है ना वो एक लड़का है, ठीक है, ऐसे ऐसे बात है, भाई तुझे बहुत पसंद करता है, बहुत प्यार करता है। वही कहानी जो इसने आज से चार पाँच दिन की बात हो गई है शायद, जब इसने शुरू करी थी यूट्यूब पे बतानी, ऐसा ऐसा मेरे लिए रिश्ता है। और वो भी दूसरी जो लड़की है जो इसकी पड़ोसन है, वो भी यही चीज़ बता रही है कि मेरी बहन है, ऐसे करके है, उसका जो है फिर ये बेटा है, ये वो सेम वैसा ही रिश्ता, सेम टू सेम। इसने मतलब कि ये लगा लो स्क्रिप्ट में जो सामने वाली लेडी है उसको रेनू बना रखा था और ये खुद तो थी कि भाई हमारे बीच में क्या बात हुई थी, उस चीज को लेके ये वहां पे बातें बता रही है। स्क्रिप्ट के अकॉर्डिंग जो उसने बताया कि भाई देखो लड़का है, लड़का सोशल मीडिया पे कहीं भी नहीं है और लड़का नहीं चाहता कि भाई कहीं भी उसका फेस आए, कहीं भी उसका नाम आए, और अभी देखो ये चीजें रिवील नहीं करनी है। तो ये कहती है हाँ ठीक है बिल्कुल नहीं करूँगी मैं ये वो, लेकिन बाद में जैसे इस स्क्रिप्ट का जो वो बोलते हैं ना निचोड़ क्या निकला ये कि भाई देखिए विश्वास नहीं करना चाहिए आज के टाइम पे किसी के ऊपर भी, और जब तक बात पक्की ना हो जाए ना तब तक किसी को बताना ही नहीं चाहिए यहाँ पे, है ना। वो चीज़ हो गई है केडी के ऊपर। अब मैं ये टॉपिक को केडी के ऊपर इसलिए लेके जा रही हूँ क्योंकि आपको पता है कि केडी के ऊपर भी बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं इस टाइम पे कि क्या उसकी शादी हो गई है, उसने चूड़ा वगैरह पहना हुआ इतने दिन से, जो भी उसके घर में हो रहा है, कहीं मेहंदी लग रही थी, कहीं कुछ हो रही थी, तो बहुत सारे लोग जो है ना उसके ऊपर क्वेश्चन उठा रहे, पूछ रहे उससे कमेंट सेक्शन में कि क्या आपकी शादी होगी है, बता दो प्लीज़। लेकिन काफ़ी सारे लोग ऐसे कि उसे मना भी कर रहे हैं कि नहीं आप मत बताना। तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि भाई इसकी जो सहेली थी उसकी जो है भाई शादी हो गई है या फिर सगाई कह लीजिए जो भी है। अब बहुत लोग तो देखो यही अज्यूम कर रहे हैं शादी होगी, लेकिन सिंदूर वगैरह उसने नहीं लगा रखा अभी भी। काफ़ी लोग यही सोच रहे हैं अगर शादी होती तो सिंदूर लगाती, लेकिन उसने एक चीज़ बोली है कि ये जो भी चीज़ें हुई है ना ये आपको अक्टूबर नवंबर में जो है फाइनली पता लग जाएंगी। उधर से उनकी मम्मी ने भी बोला है कि अभी हम सोशल मीडिया पे कुछ भी नहीं बता सकते क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं दुश्मन होते हैं भाई, नहीं किसी की खुशी बर्दाश्त करते। जैसे कि उनका जो हस्बैंड था अभी पीछे, उनके बारे में कि कहीं वो ना कोई खलल डाल दे या फिर वो चीज़ें ना ख़राब करवा दे, तो इसलिए शायद वो सोशल मीडिया पे नहीं बताना चाहते।
तो उस चीज़ को देखते हुए कहीं ना कहीं ऐसे लगा कि भाई सोशल मीडिया पे नहीं बताना चाहिए जब तक पक्का ना हो जाए, ये ना हो जाए। तो ये झूठी को मुझे समझ नहीं आ रहा कि एक्चुअली इसको करना क्या है, मतलब किस चीज़ की वीडियो बनानी है। पहले इसने कमेंट सेक्शन उस वीडियो का ऑन किया हुआ था, लेकिन जब लोगों ने कमेंट किए उसके बाद इसको पता है कि अब फिर मैंने दोबारा ये शादी का टॉपिक उठाया है, और वो भी वही बात सेम टू सेम वही चीज़ जो इसने पहले बताई थी, जिसके पीछे इतना बवाल खड़ा हुआ है, सेकंड पार्टी है वो भी इतना कुछ इसे बोल चुकी है, लेकिन फिर भी इसकी अकल नहीं लगी। तो लोगों ने कमेंट किए, उसके बाद थोड़ी देर बाद इसने कमेंट सेक्शन ऑफ कर दिया। कमेंट में कुछ ऐसा लिखा हुआ था, काफ़ी लोग हंस रहे थे। किसी ने ये कमेंट किया था कि भाई ये स्क्रिप्ट दोबारा से फिर ये बना के आई है, अगर स्क्रिप्ट के अगर स्क्रिप्ट के अकॉर्डिंग जब ये जेल चली जाए तो भाइयों मुझे बता देना। अब देखो ना, लोग भी ऐसे कमेंट कर रहे हैं, भाई क्यों ना करे, तू सीधे साधे व्लॉग क्यों नहीं बनाती। फिर ये बोलती है कि लोग मुझे सपोर्ट नहीं करते। इसकी सहेली भी वहाँ बैठी थी, वो भी लोगों को बहुत ज़्यादा ज्ञान पेल रही थी, हम लड़कियाँ हैं, हमें हम अपना घर चलाती हैं, ये हमारा काम है। यार काम करो, काम करने के लिए कोई मना नहीं करता कि आप काम मत करो। यहाँ सारी दुनिया काम करने के लिए बैठी है, यहाँ पे कुछ और करने के लिए नहीं बैठी। फिर उसने एग्जाम्पल दिया सपना चौधरी का कि सपना चौधरी को लोग इतनी गालियां देते थे और देखो आज वो औरत कहाँ है। तो ना कहीं ना कहीं ऐसा होता है कि जब आपको गालियां मिलती है ना तो आप जो है ऊंचाइयों पे जा रहे होते हो, लेकिन वो गालियां और काम दोनों चीज़ मैटर करते हैं कि किस चीज़ के ऊपर मिल रही है। ऐसा नहीं कि आप कुछ भी वीडियो बना दोगे, कपड़े आपने ऐसे पहने हुए हैं तब लोग गालियां दे रहे हैं तो आप ऊंचा जा रहे हो। और रही बात सपना चौधरी की, तो सपना चौधरी ने भी क्या किया है क्या नहीं किया सारी दुनिया जानती है, ठीक है। वो इमेज आज भी वहाँ नहीं है जो होनी चाहिए थी, वो इमेज नहीं है उनकी। सपना चौधरी के ऊपर जो सवाल उठाए जाते थे वो उनके डांस को लेके होते थे कि किस तरीके एक डांस होता है सिंपल सोबर, थोड़ा सा मतलब सभ्य तरीके का जिसमें गंदे एक्शन वगैरह नहीं होते। एक डांस होता है ऐसा कि भाई इंसान को देख के पता लग जाता है कि ये किस तरीके का डांस है। तो यहाँ पे सपना चौधरी की बात ही नहीं है, पता नहीं कहाँ से मतलब अपने आप को कंपेयर करने लग जाते हैं लोग कि भाई सपना चौधरी भी तो गालियाँ खा के आगे गई है, इनको लगता है कि शायद हम भी ऐसा ही करके कुछ आगे चले जाएं, है ना। कुछ भी मतलब आप लोग देख ही रहे हो आजकल इंस्टाग्राम पे कितनी ज़्यादा गंदगी फैली हुई है, मतलब कि कपड़ों के नाम पे तो खैर ख़त्म ही हो गया, कुछ डालते ही नहीं है। ऊपर से लोगों से ये मांगते हैं कि भाई हमें जो है अच्छे कमेंट करो वहाँ पे। आप लोगों का क्या कहना है इस वीडियो के ऊपर, आपको क्या लगता है कि इसने दोबारा से वही टॉपिक जो है क्यों छेड़ा है? क्या ये चाहती है दोबारा से ये कंट्रोवर्सी हो? क्या ये फिर ये चाहती है कि दोबारा से सामने वाली पार्टी फिर इसके ऊपर वीडियो बनाए, उनको छेड़ने के लिए चीज़ें की गई हैं? जब बात सारी दब चुकी है, जब बात खत्म हो गई है, तो इसको क्या ज़रूरत थी ऐसी स्क्रिप्ट जो है सामने लाने की जिससे कि लोग बिल्कुल साफ साफ समझ रहे हैं और इसके मन में चोर है इसलिए इसने कमेंट सेक्शन ऑफ किया है। तो जैसा भी आप लोगों की राय हो कमेंट के जरिए ज़रूर बताएं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें एंड बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। सो बाय बाय, मैं मिलती हूँ आपसे एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय।